नमस्ते, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम ब्लाउज़ की बैक नेक डिज़ाइन देखने वाले हैं। ये जो डिज़ाइन है बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रही है और इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया है। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हमें अस्तर को लेना है और अस्तर के ऊपर ब्लाउज़ की कटिंग करके लेना है। तो अस्तर को हमें इस तरह से डबल फोल्ड करके रखना है और नीचे से एक सीधी लाइन खींच के लेना है, क्योंकि फैब्रिक कम ज़्यादा रहता है तो हमें इसे सीधी लाइन खींच के लेना है। और जहाँ से लाइन खींचे वहाँ से हमें ब्लाउज़ की टोटल लंबाई लेनी है। तो यहाँ पे आपकी जितनी लंबाई होगी उसमें एक इंच मिलाना है। तो यहाँ पे मैंने टोटल लंबाई ली है सोलह इंच। और जहाँ पे फैब्रिक का जॉइंट रहता है वहाँ से हमें शोल्डर का नाप लेना है। यहाँ पे मैंने शोल्डर लिया है साढ़े पाँच इंच और आर्म होल लिया है छः इंच। शोल्डर में आधा इंच मिला के आर्म होल लेना है और चेस्ट का हमें चौथा भाग लेना है। तो यहाँ पे मैंने चेस्ट लिया है दस इंच, चालीस का चौथा भाग। और यहाँ पे आर्म होल से हमें आधा इंच बाहर की तरफ लेना है और इस तरह से आर्म होल का शेप देना है। तो यहाँ पे हमें कमर का चौथा भाग लेना है। तो मैंने चौंतीस का चौथा भाग लिया है साढ़े आठ और उसमें एक इंच मिलाया है तो साढ़े नौ पे निशान लगाया है और इस तरह से लाइन खींचनी है। और यहाँ पे सिलाई मार्जिन के लिए डेढ़ इंच बढ़ा के लेना है। अब इस तरह से हमें ब्लाउज़ की कटिंग करके लेना है। यहाँ पे हमें डाच के लिए फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड करके निशान लगा के लेना है और आधा इंच के ऊपर हमें इस तरह से गोलाई में शेप देना है। अभी मेन फैब्रिक को इस तरह से हमें रखना है और अस्तर के कटिंग को इस तरह से रख के हमें फैब्रिक की कटिंग करके लेना है। तो इस तरह से कटिंग हो चुकी है। अभी मेन फैब्रिक को हम साइड पे रख देते हैं। हमें नई डिज़ाइन बनाने के लिए हमें बुकरम पेपर को इस तरह से डबल फोल्ड करके लेना है। जितने हमारी नेक की चौड़ाई और लंबाई रहेगी उतने हमें बुकरम पेपर लेना है। तो यहाँ पे मैंने गले की लंबाई ली है ग्यारह इंच और चौड़ाई ली है सवा दो इंच। तो इस तरह से हमें बॉक्स बना के लेना है। और यहाँ पे मैंने एक इंच बढ़ा के लिया है ताकि हमारा जो गले का शेप है वो अच्छी तरह से आए। और इस तरह से हमें बॉक्स बना के लेना है और इस बॉक्स के ऊपर हमें गले का गोल शेप देना है।
तो ऊपर की तरफ हमें आधा इंच छोड़ के इस तरह से लाइन खींच के लेना है और बाहर की तरफ हमें पौना इंच बढ़ा के सेम शेप में निशान लगा के लेना है। अभी बुकरम पेपर की हमें बाहर की तरफ से पहले कटिंग करके लेना है और उसके बाद अंदर की तरफ कटिंग करके लेना है। ऊपर की तरफ हमें आधा इंच की पट्टी छोड़ के इस तरह से कटिंग करके लेना है। इस तरह से बुकरम पेपर की कटिंग हो चुकी है। अब इसके हमें सेंटर पे कट लगा के निशान लगा के लेना है और सेम उसी तरह हमें अस्तर के ऊपर भी निशान लगा के लेना है। अभी इन दोनों निशानों को इस तरह से रख के हमें बुकरम पेपर को लगा के लेना है। बुकरम पेपर ही लेना इसलिए हमें पिन लगा के लेना है। इससे हमारा जो गले का शेप है वो एकदम परफेक्ट आता है और बुकरम पेपर के चारों तरफ से हमें इस तरह से सिलाई लगा के लेना है। आपको नई डिजाइन के ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, मेन फैब्रिक के ऊपर इस तरह से अस्तर की कटिंग को रखना है और पिन लगा के लेना है। अभी बुकरम पेपर के एकदम किनारे से हमें इस तरह से सिलाई लगा के जाना है। जिस तरह से हमारा गले का शेप रहेगा उस तरह से हमें फैब्रिक को घुमा के जाना है और सीधे सीधे सिलाई लगा के जाना है। हमें इस तरह से हमें गले की कटिंग करके लेना है। और इस तरह से छोटे छोटे कट लगा के लेना है। सिलाई कट ना हो इस पर हमें ध्यान देना है, सिलाई तक ही हमें कट लगा के लेना है। कट लगाने के बाद हमें फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करके लेना है। फोल्ड करने के बाद आप इस पर प्रेस करके लीजिए ताकि जो फिनिशिंग है वो अच्छी से आए। और उसके बाद हमें इस तरह से सिलाई लगा के लेना है। यहाँ पे मेरा जो फैब्रिक है, मेन फैब्रिक वो एकदम ट्रांसफ़र है, तो इसमें बुकरम पेपर दिखाई दे रहा है, लेकिन इसके ऊपर डिजाइन आने के बाद ये पूरा कवर हो जाएगा तो ये दिखेगा नहीं। अभी यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग करके लेना है।
तो इस तरह से हमें फैब्रिक की पीस को कटिंग करके लेना है चौकोनी शेप में। ये लगभग दो या ढाई इंच होने चाहिए और इसको हमें इस तरह से फोल्ड करके लेना है और सिलाई लगा के लेना है उसके ऊपर। इस तरह हमें त्रिकोणी घड़ी करके उसके ऊपर सिलाई लगा के लेना है। तो इस तरह से मैंने पहले ही बना के रखे थे। तो हमारे पूरे नेक पे बैठेंगे इतने हमें बना के लेना है। अभी ऊपर की तरफ हमें आधा इंच छोड़ के इनको लगा के जाना है। ये शोल्डर में सिलाई के लिए हमें आधा इंच ऊपर की तरफ छोड़ना है और इस तरह से हमें एक एक बैच को लगा के जाना है। तो इस तरह से हमें पूरे ही गले के ऊपर लगा के लेना है। तो ये लगाने के बाद हमें इस तरह से एक दो इंच की पट्टी लेनी है और इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके उसके ऊपर सिलाई लगा के लेना है। और इस पट्टी के ऊपर हमें इस तरह से फ्रिल बना के लेना है। फ्रिल बनाने के बाद हमें इसके ऊपर प्रेस लगा के लेना है ताकि ये अच्छी तरह से बैठ जाए और फिनिशिंग अच्छी आए, इसलिए हमें इसके ऊपर प्रेस लगा के लेना है। प्रेस लगाने के बाद हमें इस फ्रिल की पट्टी को ब्लाउज़ के ऊपर इस तरह से रख के उसके ऊपर सिलाई लगा के जाना है।
पूरे गले के ऊपर हमें इस पट्टी को लगा के जाना है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा वो ज़रूर कमेंट्स करके बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आप भी सब्सक्राइब कीजिए। एक्स्ट्रा पट्टी की हमें कटिंग करके लेना है। अभी जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी वहीं से हमें आधा इंच छोड़ के उस पट्टी के ऊपर से सीधी सिलाई लगा के जाना है। इस तरह से बस सीधी सीधी सिलाई लगा के जाना है। अभी हमें पाइपिंग की जैसी डेढ़ इंच की पट्टी कटिंग करके लेना है और उसके किनारे से सिलाई लगा के जाना है। इस तरह से डबल फोल्ड करके सिलाई लगा के जाना है। ये पूरी पाइपिंग की पट्टी हमारे पूरे गले पे बैठेगी, इतनी हमें कटिंग करके लेना है ताकि बीच में कहीं हमें कम ना पड़े। तो इस तरह से सिलाई लगाने के बाद हमें सुई से इस तरह से धागे से इसको गांठ लगा के इस तरह से धागा लगा के लेना है। और सुई को हमें उस पट्टी के अंदर डाल के हमें इस तरह से इस पट्टी को फोल्ड करके लेना है। तो इस तरह से हमने पाइपिंग के जैसे एक पट्टी बना के लिया है और उसको हमें इसके ऊपर लगा के लेना है। इस तरह से पूरे गले के ऊपर हमें लगा के जाना है। हमने जो फ्रिल की पट्टी लगाई थी उसकी जो सिलाई थी उसको हमें इसे कवर करके लेना है इस पाइपिंग पट्टी से और एक्स्ट्रा पट्टी कटिंग करके दूसरे साइड से भी सीधी सिलाई लगा के जाना है। अभी ब्लाउज़ के ऊपर हमें जो डाच के लिए निशान लगाते हैं वहाँ पे चार इंच पे डाच के लिए सिलाई लगा के लेना है। दूसरे साइड से भी हमें चार इंच पे सिलाई लगा के लेना है।
अभी उसके बाद हमें कमर पट्टी को लगा के लेना है। इस तरह से कमर पट्टी के इस साइड से हमने फोल्ड करके लिया है और उसके ब्लाउज़ के ऊपर हमें इस तरह से रख के सिलाई लगा के जाना है। ब्लाउज़ की सीधी साइड से ऊपर हमें कमर पट्टी को रख के सिलाई लगा के लेना है। और उसके बाद हमें कमर पट्टी को इस तरह से खोल के उसके ऊपर एक दाब सिलाई देनी है और अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगानी है। इस तरह से यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर के मोती लिया है और सेम कलर का धागा और सुई लेना है और इस तरह से हमें ब्लाउज़ में से सुई निकालना है और जहाँ पे फ्रिल का कोना है वहाँ से हमें सुई को इस तरह से निकाल के लेना है और मोती को लेके इस तरह से सिला के लेना है। आप वीडियो में देख सकते हो किस तरह से हमें मोती लगा के लेना है। इस तरह से हमें डिजाइन बना के लेना है पूरे फ्रिल के ऊपर। इस तरह से हमारी जो नेक की डिजाइन है वो बहुत ही खूबसूरत दिखेगी। इस तरह से हमें पूरे गले के ऊपर डिजाइन बना के लेना है। अभी यहाँ पे हमें फैब्रिक के इस तरह से चौकोनी पीस कटिंग करके लेना है और इसको इस तरह से त्रिकोणी फोल्ड करके लेना है और उसके ऊपर सीधी सिलाई लगा के लेना है। इस तरह से हमें पांच बैच बना के लेना है। अभी सेम कलर का धागा और सुई लेके हमें इस तरह से सिला के लेना है। बस इस तरह से सुई से टाँके लगाने हैं। जितने भी हमने बैच बनाए थे उनको सबको हमें इस तरह से सुई धागे में सिला के लेना है।
और इस तरह से हमें एक फूल बनाना है। यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग करके लेती हूँ और इसको अच्छी तरह से टाके लगा के लेती हूँ। अब इसके ऊपर एक बटन लगा के लेना है। यहाँ पे मैंने इस तरह से गोल्डन बटन जॉइन करके लिया है। अभी एक डोरी लेना है हमें और उसके ऊपर हमें लटकन बना के लेना है इस तरह से छोटे साइज़ में। अभी इस डोरी को हम फूल के ऊपर अटैच करके लेते हैं। फूल के बैक साइड पे हमें इस डोरी को लगा के लेना है। सुई धागे से हमें अटैच करके लेना है। तो इस तरह से बहुत ही खूबसूरत फूल बन चुका है। इसको हम ब्लाउज़ के ऊपर लगा के लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत ब्लाउज़ की डिज़ाइन बन चुकी है। ये पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत दिखेगा और ये डिज़ाइन बहुत ही ट्रेंडिंग में चले। तो आप इस डिज़ाइन को ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। और मेरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।